नमस्ते आप दपंचाय देख रहे हैं आपको बता दे कि बिहार में सिक्षकों के निउक्ति जारी रहेगी सिक्षा मंत्री बिजय कुमार चौधरी ने कहा है कि एक महीने में राज्ये में 41,000 सिक्षकों की बहाली हुई है बताया कि साथवी चौधरी में 50,000 सिक्षकों की निउक्ति की जाएगी सिक्षा मंत्री बिजय कुमार चौधरी ने इसकी खुषडा गुरुबार को बिहार विधान सभाम में की बिजय चौधरी ने कहा कि कोट की पेचितगी के बाद भी हम लगतार निउक्ति कर रहे हैं प्रात्मिक टीचर के 41,000 पदों पर निउक्ति पर किरिया पूरी कर ली गई है अगले चरण में 50,000 टीचर की निउक्ति करेंगे प्रात्मिक विध्यालों में परधान सिक्षक के 40,000 पदों प्लस टूब इसकुलों के लिए 6,421 प्रिंस्पल के पद स्रिजित किये गये हैं जिसकी भी पेसी के जड़िये निउक्ति की जाएगी मंत्री ने कहा कि यह अंधियम निउक्ति नहीं है राज्य में सिक्षक निउक्ति की परकिरिया चल रही है और यह लगतार आगे भी जारी रहेगी विधान सबा में सिक्षभिवाग का बजट पेस करते हुए मंत्री ने कहा कि TET और STET एक पातरता परिक्षा है इस परक्षा के पास करने का यह अर्थ नहीं है कि सबों को नौकरी मिल जाएगी विपक्ष इस मसले पर कैंडिडेट को गुमराह कर रहा है जब भी रिक्तिया निकलेंगी TET और STET पास व्यर्थी आवेदन करेंगे और मेरिट लिस्ट के अधार पर उनकी नुक्ति की जाएगी सैक्षिक सत्र दोज़ा बाइस तेश की भावी का रियोजना पर मंद्री ने कहा कि सभी प्रात्मिक मद्य वुंच बिद्यालियों में पुड कालिक प्रधाना ध्यापक और परचारे की नुक्ति भी पिस्टि से कर ली जाएगी धन्यवाद